उत्तर प्रदेश का एक ऐसा शहर जो संगम है तीन नदियों का, जहां मिलती हैं तीन नदियां और फिर ये कहलाती हैं त्रिवेणी। जी हाँ दोस्तों, प्रयागराज, जहां तीन नदियों का संगम है, गंगा, यमुना और सरस्वती। और इन नदियों का नाम हम लोग सदियों से एक साथ ही लेते चले आ रहे हैं। जैसा कि हम सभी को पता है कि संगम में भौतिक रूप से तो सिर्फ दो नदियां गंगा और यमुना ही दिखाई देती हैं, पर फिर सरस्वती नाम क्यों जुड़ा इस संगम से? कहाँ चली गई ये नदी और क्या हुआ इस नदी का? गंगा और यमुना की तरह कभी अविरल बहने वाली ये नदी कहाँ हो गई अदृश्य? सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे अद्भुत सरस्वती नदी का अद्भुत इतिहास। वीडियो में बने रहिए और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। सो दोस्तों, वीडियो करते हैं स्टार्ट। Sarswati nadi एकमात्र नदी नहीं, बल्कि ये संगम है समस्त भारतीयों के आस्था और विश्वास का, जो कि अदृश्य होते हुए भी सभी भारतीयों के पवित्र मन में वैसे ही अविरल बहती आ रही है, जिस तरह ये नदी कभी अपने मूल रूप में बहा करती थी। Sarswati nadi एक पौराणिक नदी है जिसकी चर्चा वेदों और शास्त्रों में है, लेकिन यह शोध का विषय है कि क्या सचमुच Sarswati nadi कभी प्रयाग में गंगा और यमुना से मिली थी। Sarswati nadi पौराणिक हिंदू ग्रंथों और ऋग्वेद में वर्णित मुख्य नदियों में से एक है। ऋग्वेद में इसे यमुना के पूर्व और सतलुज के पश्चिम में बहती हुई बताया गया है। महाभारत में सरस्वती नदी को प्लक्षवती नदी, वेद स्मृति, वेदवती नामों से बताया गया है तथा इसके अदृश्य होने का स्थान मरुस्थल में विनाशन नामक जगह को बताया गया है। महाभारत में मिले वर्णन के अनुसार Sarswati nadi हरियाणा में यमुना नगर से थोड़ा ऊपर और शिवालिक पहाड़ियों से थोड़ा नीचे आदि बद्री नामक स्थान से निकलती थी। आज भी लोग इस स्थान को तीर्थ स्थल के रूप में मानते हैं। इसी नदी के किनारे ब्रह्मवर्त और कुरुक्षेत्र था, लेकिन आज वहाँ जलाशय है। जब नदी सूखती है तो जहाँ जहाँ पानी गहरा होता है वहाँ तालाब और झीलें रह जाती हैं और ये तालाब और झीलें अर्धचंद्राकार शक्ल में पाई जाती हैं। आज भी कुरुक्षेत्र में इस तरह के सरोवर देखने को मिल जाएंगे।
पर ये सरोवर भी अब सूख चुके हैं। लेकिन ये सरोवर प्रमाण है इस चीज़ का कि इस स्थान पर कभी कोई विशाल नदी बहा करती थी। दोस्तों, भारतीय पुरातत्व परिषद के अनुसार सरस्वती नदी का उद्गम उत्तरांचल में रूपण नाम के ग्लेशियर से हुआ था। रूपण ग्लेशियर को अब सरस्वती ग्लेशियर भी कहा जाने लगा है। नैतवार में आकर यह ग्लेशियर जल में परिवर्तित होकर जलधार के रूप में आदि बद्री तक सरस्वती नदी के रूप में बहकर आता था। फिर यह नदी और आगे चली जाती थी। दोस्तों, वैसे तो इस नदी के विलुप्त होने के कई सारे कारण बताए जाते रहे हैं, पर भूगर्भ शास्त्रों द्वारा पता चला है किसी समय इस क्षेत्र में भीषण भूकंप आए, जिसके कारण जमीन के नीचे के पहाड़ ऊपर उठ गए और सरस्वती नदी का जल पीछे की ओर चला गया। वैदिक काल के अनुसार एक और नदी द्रसद्वती का वर्णन भी आता है। यह सरस्वती नदी की सहायक नदी थी। यह भी हरियाणा से होकर बहती थी। कालांतर में जब भीषण भूकंप आए तो हरियाणा और राजस्थान की धरती के नीचे पहाड़ ऊपर उठे तो नदियों की बहाव की दिशा बदल गई। दृषद्वती नदी जो सरस्वती की सहायक नदी हुआ करती थी, वो उत्तर और पूर्व की ओर बहने लगी और इसी दृषद्वती नदी को अब यमुना कहा जाता है। यमुना पहले चंबल नदी की सहायक नदी हुआ करती थी, बाद में यह प्रयागराज में गंगा से जाकर मिली। यही वह काल था जब सरस्वती का जल यमुना में मिल गया। बताया जाता है कि भूचाल आने के कारण जब जमीन उठी तो सरस्वती का पानी यमुना में मिल गया, इसलिए यमुना के साथ साथ सरस्वती का जल भी प्रवाहित होने लगा और इसीलिए प्रयाग में तीन नदियों का संगम माना गया। अधिकतर इतिहासकार भारत के इतिहास की पुख्ता शुरुआत सिंधु नदी की घाटी की मोहनजोदड़ो और हड़प्पा सभ्यता मानते थे, लेकिन जब से सरस्वती नदी की खोज हुई तब से भारत का इतिहास बदलने लगा। माना जाता है कि यह सिंधु घाटी की सभ्यता से भी कई हजार वर्ष पुराना है। ऋग्वेद की ऋचाओं में कहा गया है कि यह एक ऐसी नदी है जिसने एक सभ्यता को जन्म दिया। इसे भाषा, ज्ञान, कलाओं और विज्ञान की देवी माना जाता है। सो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। हम मिलेंगे आपको ऐसी ही एक नई नॉलेजेबल वीडियो के साथ में। तब तक के लिए आप चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर लीजिए प्रेस। हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।